नमस्कार, TarunIAS के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आज हम राजनीति के उस गलियारे की बात करेंगे जहां राजनीतिक सत्ता और पद कुछ सीमित लोगों को हाथों में निहित होकर रह जाता है। संविधान के ज्यादातर संवैधानिक पद कुछ सत्ताधारियों के हाथों में जकड़ी रह जाती है, मानो देश का प्रत्येक पद पर उन्हीं लोगों का स्वामित्व हो। आज हम बात करेंगे लाभ का पद के बारे में, जिसे आप Office of Profit कहते हैं। जैसा कि आपने सुना होगा कि झारखंड की सियासत में लाभ का पद मामले में चुनाव आयोग ने सीएम हेमंत सोरेन की सदस्यता रद्द करने की सिफारिश की है और राज्यपाल को यह सिफारिश भेजी गई है। ये मामला हमारे देश की राजनीतिक में पहली बार देखने को नहीं मिला है। इससे पहले हमारे देश के कई दिग्गज नेताओं ने लाभ के पद का फायदा उठाने के चक्कर में संसद तथा विधानसभा की सदस्यता गंवा चुके हैं। साल 2006 में यूपीए सरकार में सोनिया गांधी के खिलाफ लाभ का पद का मामला सामने आया था। सोनिया गांधी तब रायबरेली के संसद हुआ करती थी। इसके अलावा वह मनमोहन सिंह की सरकार में राष्ट्रीय सलाहकार परिषद की अध्यक्ष भी थी। तब सोनिया गांधी को भी लाभ का पद होने की वजह से लोकसभा की सदस्यता से इस्तीफा देना पड़ा था। हालांकि सोनिया गांधी दोबारा रायबरेली से चुनकर संसद पहुंची थी। वहीं पर बात करें राज्यसभा सांसद जया बच्चन जी के बारे में, जो कि जाने माने फिल्म अभिनेत्री रह चुकी हैं, लाभ का पद के मामले में उनकी भी सदस्यता जा चुकी है। 2006 में उत्तर प्रदेश फिल्म विकास निगम की अध्यक्षता भी थी, इसी कारण से उनकी सदस्यता चली गई। वहीं पर 2018 में लाभ के पद के मामले में दिल्ली की सत्ताधारी आम आदमी पार्टी अर्थात आपके 20 विधायकों को चुनाव आयोग ने अयोग्य घोषित कर दिया था। लेकिन आज अब 2022 में एक बार फिर झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन कोयले के खानों के लाइसेंस अपने नाम पर जारी करने के चलते Office of Profit का सामना करना पड़ रहा है। चलिए हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर Office of Profit यानी कि लाभ का पद क्या है तथा हमारे संविधान में इस शब्द को किस प्रकार उल्लेख किया गया है।
जैसा कि हम कहते हैं कि लाभ का पद उसे कहते हैं जब कोई व्यक्ति सरकार की ओर से किसी भी तरह की सुविधा या लाभ उठा रहा हो, ऐसा करते हुए वो सदन का सदस्य नहीं रह सकता। मतलब एक साथ कई पद का लाभ नहीं ले सकता है। ऐसे में उस शख्स को किसी एक पद को छोड़ना पड़ता है। अगर वहीं पर बात करें लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा नौ ए लोक सेवकों को भ्रष्टाचार के लिए उन पर कार्रवाई करने का प्रावधान देती है। इसमें कहा गया है कि भ्रष्टाचार या अभक्ति के लिए पद से हटाने की बात कही गई है। वैसा व्यक्ति जो भारत सरकार के अधीन या किसी राज्य के सरकार के अधीन पद धारण करते हुए भ्रष्टाचार के कारण या राज्य के प्रति अभिव्यक्ति के कारण पद से हटाया गया हो, या कहे कि ऐसे व्यक्ति को पद से कुछ समय के लिए या पांच वर्षों के लिए उनको निष्कासित कर दिया जाता है। जाहिर है कि लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा नौ ए के तहत हेमंत सोरेन को उनके पद से हटाया जा सकता है। लेकिन सबसे पहले हम ये जानेंगे कि आखिर हमारे संविधान में इसका स्थान क्या है। अगर हम बात करें विधायकों के लिए संविधान में लाभ का पद का जिक्र किया गया है, जिस पर रहते हुए कोई व्यक्ति विधानसभा का सदस्य नहीं रह सकता। संविधान के अनुच्छेद एक सौ इक्यानवे के एक ए में इसका जिक्र है। इसके मुताबिक अगर कोई विधायक किसी लाभ के पद पर पाया जाता है तो उसकी सदस्यता रद्द की जा सकती है। अगर राज्य सरकार कोई कानून बनाकर किसी पद को लाभ के पद के दायरे से बाहर रखती है तो विधायकों की सदस्यता अयोग्य नहीं ठहराई जा सकती है। मतलब कह सकते हैं, अगर हम बात करें संसद के मामले में लाभ की पद की बात करें तो लाभ का पद का मामला संसद यानी कि लोकसभा और राज्यसभा और राज्य के विधानसभा दोनों में ही आ सकता है। संविधान में राज्यसभा और लोकसभा के सदस्यों के लिए भी लाभ के पद का जिक्र किया है। संविधान के अनुच्छेद 102 के एक के ए में लाभ के पद के बारे में बताया गया है। इसमें कहा गया है कि संसद के किसी सदन का सदस्य होने के लिए जरूरी है कि वो किसी भी तरह के पद पर ना हो। इसमें कहा गया है कि संसद या विधायक ऐसे किसी भी पद पर नहीं हो सकता जहां अलग से सैलरी या अलाउंस या दूसरे फायदे मिलते हों।
अगर संसद में किसी सदस्य के लाभ के पद का मामला सामने आता है तो उसे राष्ट्रपति का फैसला अंतिम माना जाता है। अनुच्छेद 103 के मुताबिक इस संबंध में राष्ट्रपति चुनाव आयोग से सलाह ले सकता है। तो ये था लाभ का पद जो हमारे समसामयिक घटनाओं में आजकल काफी प्रचलित है। तो इसी प्रकार की बहुत सारे इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए और सिविल सर्विसेज से संबंधित बहुत सारे कंटेंट के लिए इस चैनल पर आप बने रहें। इस चैनल के बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलता रहे। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you very much, धन्यवाद।